आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है कि the function f x is equal to x cube minus में three x square plus three x minus में hundred for all real values of x is increasing, decreasing, increasing and decreasing, neither increasing nor decreasing. ठीक है, तो देखो अगर मेरा एफ एक्स इज, मैं बोलता हूँ कि इंक्रीजिंग है, ठीक है, अगर मैं बोलता हूँ कि एफ एक्स इज इंक्रीजिंग है तो इसका केस क्या होता है, इसका ये होता है कि इसका डिफरेंशिएशन एफ डैश एक्स ये क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होना चाहिए अगर इंक्रीजिंग है तो। ठीक है, अगर मैं बोलता हूँ कि f x is decreasing, f x is decreasing, तो ऐसा डिक्रीजिंग तब होता है जब इसका डिफरेंशिएशन एफ डैश एक्स ये लेस देन और इक्वल टू जीरो होता है। ठीक है, तो इसका मतलब इसका डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा हमें। तो एफ एक्स कितना है, एफ एक्स है मेरा एक्स का क्यूब और माइनस में कितना थ्री एक्स स्क्वायर और माइनस प्लस में थ्री एक्स और माइनस में वन हंड्रेड। ठीक है, तो यहाँ से इसका डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा, f dash x equal to, देखो एक्स क्यूब का डिफरेंशिएशन थ्री एक्स स्क्वायर होता है तो three x square, x square का डिफरेंशिएशन टू एक्स होता है तो टू एक्स माइनस में थ्री करूँगा तो माइनस में सिक्स एक्स हो जाएगा और प्लस में एक्स का डिफरेंशिएशन वन होता है तो यहाँ सिर्फ बचेगा थ्री और ये कांस्टेंट है, इसका डिफरेंशिएशन जीरो। ठीक है, तो यहाँ से अगर मैं थ्री कॉमन कर लेता हूँ तो एक्स स्क्वायर माइनस में टू एक्स और प्लस में वन होगा। ठीक है, अब देखो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, थ्री इंटू में देखो एक्स का स्क्वायर और माइनस में टू इंटू में वन इंटू में एक्स लिख सकता हूँ और प्लस में वन का स्क्वायर लिख सकता हूँ। ठीक है, तो देखो ये ए स्क्वायर माइनस में टू ए बी और प्लस में बी स्क्वायर है, इस टाइप का है, तो ये होता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर। ठीक है, इसका मतलब ये हो जाएगा थ्री इंटू यहाँ पर एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर। ठीक है, तो एफ डैश एक्स इतना आ गया है। अब देखो ये स्क्वायर है तो ये हमेशा क्या होगा, ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होगा। ठीक है, ये हमेशा पॉजिटिव या जीरो के इक्वल हो सकता है। ठीक है, सारे रियल वैल्यूज के लिए। ठीक है, तो ये देखो इसका डिफरेंशिएशन क्या है, ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो है, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि ये फंक्शन क्या है, इंक्रीजिंग है। तो मेरा ऑप्शन कौन सा सही होगा, इंक्रीजिंग। ठीक है, ओनली इंक्रीजिंग। तो होप आपको समझ में आया होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।